Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel PK smart GK में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं कंप्यूटर पर। कंप्यूटर से रिलेटेड हमने टॉप 40 क्वेश्चन आंसर लिए हैं, जो कि हर एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। मेरे काफ़ी दोस्तों की डिमांड थी कि सर कंप्यूटर पर और वीडियोज़ लाओ, तो आपको बता दें कि आज हमारा ये कंप्यूटर पर तीसरा वीडियो है, अर्थात आज हमारी कंप्यूटर की थर्ड सीरीज़ है। इससे पहले हम दो सीरीज़ कंप्लीट करवा चुके हैं। जिसने भी वो सीरीज़ नहीं देखी है तो वीडियो कंप्लीट होते ही वो सीरीज़ देख लीजिए, उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, वहाँ से आप उनको देख सकते हैं। और एग्जाम्स में यदि कंप्यूटर से कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो वो आपको इन्हीं सीरीज़ में से देखने को मिल जाएगा। तो इस सीरीज़ में वही क्वेश्चन लिए गए हैं जो एग्जाम्स में काफ़ी बार रिपीट हुए हैं और आगे भी होंगे। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा अंत तक। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले वीडियो को कंप्लीट देखिए और फिर यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। दोस्तों, आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किस पीढ़ी के कंप्यूटरों में आईसी चिप का प्रयोग किया जाने लगा था? तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटरों में आईसी चिप का प्रयोग किया जाने लगा था। इससे पहले आईसी चिप का प्रयोग नहीं किया जाता था प्रथम और द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटरों में। आईसी चिप की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है इंटीग्रेटेड सर्किट चिप। सबसे पहले सिलिकॉन चिप का आविष्कार करने का श्रेय American electrical engineer Jack Kilby और रॉबर्ट नॉयसी को जाता है, जिन्होंने 1961 में सिलिकॉन चिप का अन्वेषण करके कंप्यूटर के विकास की गति को तेज करने में मदद की थी। तो ये पॉइंट है, आप याद कर लीजिए। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर की बात करें तो उनमें वैक्यूम ट्यूब वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया जाता था। द्वितीय पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब के स्थान पर ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया जाने लगा और तृतीय पीढ़ी में ट्रांजिस्टर के स्थान पर इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का प्रयोग किया जाने लगा। तो ये भी इंपॉर्टेंट जानकारी पूछा जा सकता है कि वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में किया जाता था, तो आपका आंसर होना चाहिए प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में। ऐसे ही ट्रांजिस्टर के बारे में पूछ सकता है और ऐसे ही इंटीग्रेटेड सर्किट चिप के बारे में पूछ सकता है। तो ये तीनों पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कौन परिवर्तित करता है? तो फ्रेंड्स ये करता है असेंबलर। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। असेंबलर जो है यह असेंबली लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में परिवर्तित कर देता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखें तो असेंबली भाषा या असेंबलर भाषा कंप्यूटर तथा अन्य प्रोग्राम करने योग्य युक्तियों की निम्न स्तरीय प्रोग्राम भाषा है। कौन सी? निम्न स्तरीय प्रोग्राम भाषा है जिसको असेंबलर की सहायता से मशीनी लैंग्वेज में बदला जा सकता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिए। Next question, M S Excel में सबसे छोटी रेंज कौन सी है? तो फ्रेंड्स वो होती है सेल। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। एम एस एक्सेल में सबसे छोटी रेंज होती है सेल।
देख लीजिए एम एस एक्सेल में रो और कॉलम्स के कटान से बनने वाली खाने को सेल कहते हैं और एक वर्कशीट में दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर तो रो होती है तथा सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम्स होती है। ये भी आपको पता रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक बस नहीं है? ऑप्शंस दिए हैं data bus, address bus, control bus या फिर सॉफ्टवेयर बस। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सॉफ्टवेयर एक बस नहीं है, बाकी सभी बस है। अब बस क्या होता है देख लीजिए फ्रेंड्स, कंप्यूटर में अनेक बसें होती हैं जो विभिन्न कार्यों के लिए प्रयुक्त होती हैं। दूसरे शब्दों में एक बस कुछ ऐसे तारों या कनेक्शनों का संग्रह होती है जिससे होकर सिग्नल एक उपकरण से दूसरे उपकरण तक भेजे जाते हैं। यहाँ पर इसको कट कर लेना तक होगा, यहाँ पर उपकरण तक भेजे जाते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट जानकारी है। विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटर वाला देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स वो है अमेरिका। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अमेरिका देश विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटर वाला देश है। यहाँ पर सर्वाधिक कंप्यूटर बनते हैं और सर्वाधिक कंप्यूटर भी अमेरिका में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है डब्ल्यू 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 अर्थात वर्ल्ड वाइड वेब। ये फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जाती है तो इसको भी आप अच्छे से देख लीजिए। वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था टिम बर्नर्स-ली ने। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देख लीजिए। वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार टिम बर्नर्स-ली ने सन उन्नीस सौ नवासी में किया था। कब किया था? सन उन्नीस सौ नवासी में। ये भी आपको याद रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है? तो फ्रेंड्स ये तो सभी को पता होगा, कंप्यूटर के आविष्कारक चार्ल्स बेबेज है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहला कंप्यूटर का नाम कौन सा है? तो फ्रेंड्स सबसे पहले कंप्यूटर का नाम है इनेक। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इनेक सबसे पहले बनाया गया कंप्यूटर था। इनेक का डिजाइन और निर्माण संयुक्त राज्य अमेरिका की सेना द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध, विश्व युद्ध के दौरान वित्त पोषित किया गया था। तो ये भी आपको पता रहना चाहिए। सर्वाधिक कंप्यूटर वाला देश कौन सा है? अमेरिका। इसी ने इनेक का डिजाइन किया था सर्वप्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई? तो फ्रेंड्स वो हुई 1946 में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। 1946 में हुई आधुनिक कंप्यूटर की सर्वप्रथम खोज। 1946 कंप्यूटर का आविष्कार चार्ल्स बेबेज ने किया था, ऐसा माना जाता था, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने प्रोग्रामेबल कंप्यूटर का डिजाइन तैयार किया था। तो ये भी आपको पता रहना चाहिए किसने किया था 1946 में कंप्यूटर का आविष्कार, चार्ल्स बेबेज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई है? तो ये आई है 1960 से, 1960 में, 1960 से। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति 1960 से आई है। उसके बाद कंप्यूटर हर जगह बनने लगे। राजीव गांधी को भारत में कंप्यूटर क्रांति लाने का श्रेय दिया जाता है। उन्होंने न सिर्फ कंप्यूटर को भारत के घरों तक पहुंचाने का काम किया, बल्कि भारत में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को आगे ले जाने में अहम रोल निभाया है। किसने?
राजीव गांधी जी ने, जो हमारे प्रधानमंत्री रह चुके हैं भारत के। देश की दो बड़ी टेलीकॉम कंपनी एमटीएनएल और बीएसएनएल की शुरुआत उनके कार्यकाल के दौरान ही हुई थी। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या होता है? तो फ्रेंड्स ये होता है संगणक, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। कंप्यूटर का हिंदी नाम संगणक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है। तो फ्रेंड्स वो मनाया जाता है दो दिसंबर को, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। कंप्यूटर साक्षरता दिवस दो दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीपीयू का पूर्ण रूप क्या है, अर्थात सीपीयू की फुल फॉर्म क्या है? तो फ्रेंड्स ये वो होती है central processing unit, option A correct हो जाएगा। ये फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो जितने भी फुल फॉर्म्स हैं वो तो आपको अच्छे से याद कर लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सर्च इंजन नहीं है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सर्च इंजन से भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। गूगल सर्च इंजन है, याहू भी है, बेडू भी है, लेकिन वोल्फ्राम अल्फा ये सर्च इंजन नहीं है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन इनपुट इकाई है? ये इनपुट इकाई से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। माउस इनपुट इकाई है, कीबोर्ड भी इनपुट इकाई है, स्कैनर भी इनपुट इकाई है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। अब ये देख लीजिए इनपुट इकाई कौन कौन सी है, सभी के एग्जाम्पल दिए हुए हैं। कीबोर्ड भी इनपुट इकाई है, माउस भी, जॉयस्टिक भी, लाइन पे लाइट पेन भी, ट्रैक बॉल भी, स्कैनर भी, डिजिटाइजर भी। अगले हैं माइक्रोफोन भी इनपुट डिवाइस है, चुंबकीय इंक कार्ड भी, ऑप्टिकल करेक्टर रीडर भी, बार कोड रीडर भी और ऑप्टिकल मार्क रीडर भी इनपुट डिवाइस है। तो इन सभी इनपुट डिवाइसों को आप याद, अच्छे से याद कर लीजिए। पूछ सकता है कि निम्न में से इनपुट डिवाइस कौन सा है या कौन सा नहीं है, तो ये सभी आपको याद रहेंगे तो ही आपका आंसर करेक्ट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक किलो बाइट कितने बाइट के बराबर होता है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है और कई बार आगे भी होगा, क्योंकि इसे ऐसे ही नॉर्मल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कंप्यूटर में कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं आता है, और वो हार्ड आएगा तो हम बता देंगे। आपको दो सीरीज करवा दी है पहले उनमें से, ये थर्ड सीरीज है और आगे भी सीरीज करवाते रहेंगे, तो आप कंप्लीट सीरीज देखते रहिएगा, आपका कंप्यूटर का कोई भी क्वेश्चन रॉन्ग नहीं होने वाला है। और यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे PK smart GK telegram channel को किस नाम से सर्च कर लीजिए, PK SMART GK नाम से सर्च कर लीजिए टेलीग्राम चैनल को, वहाँ पर आपको इसकी फ्री में पीडीएफ मिल जाएगी, उसको ज्वाइन कर लीजिए। तो एक किलो बाइट कितने बाइट के बराबर होता है? एक हज़ार चौबीस बाइट के बराबर, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे ही एक मेगा बाइट है, ये कितने बाइट के बराबर होता है? ये एक हज़ार किलो बाइट के बराबर। फिर आएगा एक गीगा बाइट, तो वो होता है एक हज़ार चौबीस मेगा बाइट के बराबर। फिर आएगा टेरा बाइट। तो ऐसे ही सभी बाइट्स है वो आप अच्छे से याद कर लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गीगाबाइट की बात करें तो एक गीगाबाइट होता है एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट के बराबर। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं। कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप किससे बनते हैं? ऑप्शन है क्रोमियम से, आयरन ऑक्साइड से, सिल्वर से या फिर सिलिकॉन से। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सिलिकॉन से। आईसी जो चिप होती है वो सिलिकॉन से बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट के पते में पद एच टी टी पी का सही विस्तृत रूप क्या है? एच टी टी पी जो लिखा होता है उसका सही रूप क्या है, अर्थात फुल फॉर्म क्या है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है। तो उसका फुल फॉर्म होता है hyper text transfer protocol. Option D correct हो जाएगा, अच्छे से देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है, किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्राय कौन सी होती है? अर्थात बच्चों द्वारा जो भाषा प्रयुक्त की जाती है वो कैसी होती है? ऑप्शन है बेसिक, जावा, लोगो या फिर पायलट। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लोगो रूप में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच का अंतर समझती है? तो फ्रेंड्स वो समझती है micro processor. Option number D correct हो जाएगा। माइक्रो प्रोसेसर है वह डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच का अंतर समझती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थात उनमें डिफरेंट करती है। कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी क्या होती है? तो वो होती है बी थ्री। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। सहायक नहीं होती, बाहरी ये सभी नहीं, कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी होती है बी थ्री, भीतर में होती है ना जो, उसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देख लीजिए एक बार। प्राथमिक मेमोरी को मेन मेमोरी भी कहा जाता है। कंप्यूटर की मेन मेमोरी में सभी प्रोग्राम डाटा के साथ संग्रहित रहते हैं। कम, रैम कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी होती है। रैम क्या होती है? कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी होती है। तो ये आप याद कर लीजिए, जो कि भीतर में लगी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंडो एम ई में एम ई से क्या शब्द बनता है? तो फ्रेंड्स एम ई से बनता है मिलेनियम। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। विंडोज एम ई से बनता है विंडोज मिलेनियम, ये आप याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, रैम किस तरह की मेमोरी है? रैम मुख्य मेमोरी होती है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। मेन मेमोरी बोलते हैं ना उसे, वो होती है रैम। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सेसरीज जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जुड़ते हैं उसे क्या कहते हैं? एक्सेसरीज जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जुड़ते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे पोर्ट कहते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इथरनेट संबंधित है। ऑप्शन है लेन, वेन, मेन या फिर रेन। तो फ्रेंड्स इथरनेट संबंधित होती है लेन से, जिसकी फुल फॉर्म होती है लोकल एरिया नेटवर्क। तो ये भी आपको याद कर लेनी है। कंट्रोल शिफ्ट और एल्ट, कंट्रोल शिफ्ट और एल्ट कौन सी कुंजियां कहते हैं? तो इनको कहते हैं मॉडिफायर कुंजियां। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट और एल्ट इन तीनों को मॉडिफायर कुंजियां कहते हैं। तो ये आप याद कर लीजिए, अच्छे से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओसीआर का पूर्ण रूप क्या होता है? ओसीआर की फुल फॉर्म बतानी है। तो फ्रेंड्स ओसीआर की फुल फॉर्म होती है optical character recognition. Option B correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंफॉर्मेशन का कलेक्शन क्या है? फ्रेंड्स, इंफॉर्मेशन का कलेक्शन होता है फाइल, सारी इंफॉर्मेशन फाइल्स में डाली जाती है, तो यहाँ पर सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? प्लॉटर, प्रिंटर, मॉनिटर और टच स्क्रीन। तो फ्रेंड्स, प्लॉटर, प्रिंटर, मॉनिटर ये तीनों तो आउटपुट डिवाइस है, जबकि टच स्क्रीन है ये इनपुट डिवाइस है। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, इसमें नहीं पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंस्ट्रक्शनों के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है? तो फ्रेंड्स उसको कहते हैं प्रोग्राम। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोसेसर, प्रोसेसर के तीन प्रमुख भाग कौन कौन से हैं? तो फ्रेंड्स वो है A L U, arithmetic logic unit, control unit और रजिस्टर। ये तीनों है, ये प्रोसेसर के मुख्य भाग है। तो ये आप अच्छे से याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन रैम नहीं है? ऑप्शन दिए हैं P R M, flash, S R M या फिर डी आर एम। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, P R M है, ये एक रैम नहीं है, बल्कि ये तीनों रैम के उदाहरण है। नेक्स्ट, किसने बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था जॉन जी, जॉन जी केमी ने। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। जॉन जी केमी एकमात्र ऐसे वैज्ञानिक है जिन्होंने बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किया था। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप याद कर लीजिए। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग नहीं है? ऑप्शन दिए हुए CPU, floppy disk, CD ROM या फिर मॉनिटर। तो इसमें करेक्ट आंसर होगा option number A, CPU. CPU जो होता है जिसका, जिसकी फुल फॉर्म होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो friends central processing unit CPU जो है ये सिस्टम यूनिट का भाग नहीं होता, ये अलग से लगा होता है। बाकी फ्लॉपी डिस्क, सीडी रोम और मॉनिटर ये सभी सिस्टम के अंदर लगे रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, असेंबली लैंग्वेज क्या है? ऑप्शन दिए हैं कंप्यूटर असेंबली असेंबल करने के लिए language, machine language, low level programming language या फिर हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, low level programming language होती है असेंबली लैंग्वेज। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा इंटरनेट एक्सप्लोरर नहीं है? फायरफॉक्स, सफारी, क्रोम या फिर गूगल प्लस। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा option number D, Google plus है, ये एक इंटरनेट एक्सप्लोरर नहीं है, बाकी सभी ये इंटरनेट एक्सप्लोरर है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंधित रखती है? तो ये रखती है वोलेटाइल से। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। फ्लॉपी डिस्क है ये वोलेटाइल से संबंधित रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है? तो फ्रेंड्स ऑप्शन दिए हैं आईबीएम, माइक्रोसॉफ्ट, सन माइक्रोसॉफ्ट या फिर इन्फोसिस्टम। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, Sun Microsoft होता है, यही कंप्यूटर की भाषा जावा का आविष्कारक माना जाता है। एक क्वेश्चन और है, निम्न में से कौन कौन एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है? ऑप्शन दिए हैं पेरल, जावा, पॉक्स प्रो या फिर ओरेकल। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी नहीं है? ओरेकल ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो ये थे आज के हमारे फोर्टी वन क्वेश्चन जो कंप्लीट हो गए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, यदि वीडियो पसंद आया तो एक बार लाइक कर दीजिए और वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो किस पर लाना है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हम उस पर जल्दी से जल्दी वीडियो लाएं। इसकी पीडीएफ आपको चाहिए तो हमने बताया कि आप PK SMART GK telegram channel को सर्च कर लीजिए और वहाँ पर उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको इसकी फ्री में पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।